साल 2020 में टीवी पर प्रसारित किया गया सीरियल अनुपमा तो आप सभी लोग देखी रहे होंगे और इस बात में कोई भी दोराय नहीं है कि ये सीरियल देखते ही देखते सूपर हिट सीरियल में से एक सीरियल बन चुका है क्योंकि इस सीरियल की कहानी है ही इतनी जबर्दस्त साथ ही सीरियल में नज़रा रहे कलाकारों की एक्टिंग भी काफी ज़ादा लाजवाब है आपको बता दे कि इसी सीरियल में अभिनेता पारस कलनावत भी अभिने करते हुए नजर आ रहे हैं जो इस सीरियल में अनुपमा के छोटे बेटे समर शहा का करदार निभाते हुए नजर आ रहे हैं और अपने यूनीक और दमदार भरी एक्टिंग से लाखो लोगों से खू आप जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के एंड तक बने रहे हैं। अगर बात करें इनके लोक के बारे में तो आपको बतादें कि ये आस थोड़े बूढे और स्ट्राइलिश दिखाई देते हैं जैसा कि आप इन तस्वीरों में साफ साफ देख सकते हैं। पिता के बाद बात करते हैं इनकी माता के बारे में, तो आपको बता दें कि इनकी माता एक हाउस वाइफ हैं, जो अपने घर को सम्हालने के साथ साथ अपने पती और बच्चों का भी अच्छे से ध्यान रखती हैं, हलाकि इंटरनेट पर इनकी जादा तस्वीरे उपलब्ध पर अपने जादें कि इनकी खुबसूरती के बारे में, तो आपको बता दें कि इनकी अभी तक अपना घर नहीं बसाया है, पर इन्होंने अपने जीवन में टीवी इंडॉस्ट्री की मशूर अभिनेत्री और फी जावेद को सच्छे दिल से प्यार किया था, पर अफसोस इनके साथ इनका ये रिष्टाव टूट चुका है, तो इसलिए बात करते हैं इनकी लव स्टोरी के बारे में, दरसल बात ऐसी है कि जब ये दोनों अपने सीरिल मेरी दुर्गा में एक साथ काम कर रहे थे, तो उसी दौरान ये दोनों एक दूसरे के काफी इतनी बढ़ गई कि जिसके चलते इन्होंने एक दूसरे से ब्रेक अप कर लिया, और इस तरह से इनका ये पहला प्यार अधूरा ही रह गया, तो दोस्तों आपको अभिनेता पारस कलनावत की रियल लाइफ फैमिली के बारे में जानकर कैसा लगा, हमें अपनी राय कॉमें इन्बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं, साथी टीवी जगत से जुड़ी ऐसी और मज़ेदार खबरों को जानने के लिए आप अमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें